भारतीय टीम के हेड कोच Rahul Dravid ने बताया कि आखिर क्या कारण था भारतीय टीम को इंग्लैंड से करारी हार का सामना करना पड़ा, क्या वजह था, कौन से ऐसे खिलाड़ी थे जिनके वजह से हार का सामना करना पड़ा, क्या एक्स फैक्टर बन के आया भारतीय टीम के हार का। तो इस पूरे मामले पर हेड कोच ने अपना बयान दिया है। आपको बता दें कि इंडिया और इंग्लैंड का मुकाबला हैदराबाद में चल रहा था, टेस्ट सीरीज का पहला मुकाबला था और पहले मुकाबले में बहुत करारी हार मिली और इस हार की उम्मीद किसी को भी नहीं थी क्योंकि जिस तरीके का परफॉर्मेंस था तीसरे दिन, चौथे दिन, पहले दिन, हर एक दिन ऐसा लग रहा था कि भारतीय टीम लीड में है, भारतीय टीम अच्छा कर रही है, पॉजिटिव है, लेकिन अचानक से जिस जिस कदर उलटफेर हुआ पूरे मुकाबले में, मतलब हैरान करने वाला पूरा मुकाबला रहा।
बिल्कुल हैरान करने वाला तो था ये। सबसे बड़ी हैरानी तब हुई जब भारतीय टीम ऑल आउट हो गई और वो रन नहीं बना पाई।
बिल्कुल।
231 रन ही आपको बनाने थे लेकिन वो भी नहीं बना पाई। और सबसे शर्म की बात यह है कि जहां हम मतलब जीत रहे थे मैच, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि इंग्लैंड कहीं से भी इस मुकाबले में है, लेकिन इंग्लैंड बीइंग इंग्लैंड, इंग्लैंड ने जीत दर्ज करी और इतनी शानदार मतलब वापसी करी।
बिल्कुल कि प्रूव कर दिया।
और Ollie Pope ने जो पारी खेली थी एक सौ छियानवे रनों की, उस पारी को सालों साल तक याद रखा जाएगा और इस कमबैक को भी सालों साल तक याद रखा जाएगा कि भाई जिस पिच पे हैदराबाद के जिस पिच पे पहले इनिंग में 400 प्लस रन बनाए थे भारतीय टीम ने, वहां वो 231 रन भी नहीं बना पाए सेकेंड इनिंग में।
बिल्कुल।
तो ये बहुत ही ज्यादा शर्म की बात है भारतीय बल्लेबाजों के लिए।
बिल्कुल श्वेता, जहां मतलब हम दोनों टीम को ही कंपेयर कर लें, किसी भी दोनों ही टीम में कोई खिलाड़ी सेंचुरी तक नहीं बना पा रहा था, वहां पूरे मुकाबले में सिर्फ और सिर्फ Ollie Pope जो थे एक सौ छियानवे रन की पारी अकेले खेली। मतलब भारतीय टीम ने 190 रन की लीड की थी, उससे ज्यादा एक सौ छियानवे रन सिर्फ एक खिलाड़ी इंग्लैंड का बना देता है। तो बहुत बड़ा योगदान रहा है जिस तरीके से वो इंग्लैंड टीम के एक्स फैक्टर बन के आए गेंदबाजी में, फिर हार्टली एक्स फैक्टर बन के आए, मतलब किस तरीके का योगदान दिया, पूरा मैच जो है वो बदल गया। किसी को उम्मीद नहीं थी कि इस कदर भारतीय टीम को हार मिलेगी।
बिल्कुल, और चलिए एक बार नजर डालते हैं Rahul Dravid के बयान पे कि उन्होंने क्या बोला है, कौन सी ऐसी इंग्लैंड की स्ट्रेटजी थी जो उनके काम आई और इंडिया के हार का कारण बनी। सीरीज में वापसी के लिए गेंदबाजों को विरोधी टीम के बल्लेबाजों के स्वीप और रिवर्स स्वीप जैसे शॉट से निपटने का तरीका ढूंढना होगा। Ollie Pope ने भारतीय स्पिनरों के खिलाफ स्वीप, रिवर्स स्वीप और रिवर्स स्कूप जैसे शॉट लगाकर इंग्लैंड की बैजबॉल cricket को जारी रखते हुए एक सौ छियानवे रन की यादगार पारी खेली। वो दोहरा शतक लगाने से चूक गए, लेकिन उनकी शानदार बल्लेबाजी से टीम ने पहली पारी में 190 रनों से पिछड़ने के बावजूद यादगार जीत दर्ज की। हमें बैजबॉल का मुकाबला करना होगा। मैंने निश्चित रूप से उस स्तर के गेंदबाजों के खिलाफ लंबे समय तक ऐसा स्वीप और रिवर्स स्वीप होते नहीं देखा। हमने पहले भी खिलाड़ियों को ऐसा प्रयास करते और कुछ असाधारण पारियां खेलते देखा है, लेकिन इतनी कम गलतियों और इतनी सफलतापूर्वक स्पिनरों को खेलने में सक्षम होना मैंने शायद ऐसा नहीं देखा है।
बिल्कुल सही बात है, जिस तरीके से बल्लेबाजी कर रहे थे Ollie Pope, मतलब एक भी गलती उनके बल्ले से नजर नहीं आई। एक सौ छियानवे रन की पारी श्वेता उन्होंने खेला, एक भी बल्ले से उनके सिक्स नहीं आया है। इतने मतलब नो रिस्क शॉट वो खेल रहे थे, स्वीप, रिवर्स स्वीप, स्कूप, इतना बेहतरीन तरीके से खेल रहे थे, एक भी गलती नहीं की कि मतलब ऐसा हो कि अपॉर्चुनिटी बन रही है, आउट कर सकते हैं। एक अपॉर्चुनिटी बनी थी, अक्षर पटेल ने कैच ड्रॉप कर दिया था, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी, बहुत कुछ कर चुके थे, लगभग एक सौ चालीस पचास के स्कोर पर थे वो। और जिस तरीके से प्रेशर वो क्रिएट कर रहे थे, बिना हम भारतीय टीम की बात करें पहले इनिंग में रोहित शर्मा आते हैं, हिट करते हैं, सिक्स कैच आउट, फिर वही गलती यशस्वी जायसवाल, फिर वही गलती श्रेयस अय्यर। और ये एक खिलाड़ी ने दिखाया कि मैं अटैकिंग अप्रोच भी रखूंगा, प्रेशर भी क्रिएट करूंगा, लेकिन मेरा एक भी शॉट जो है वो रिस्क शॉट नहीं रहेगा, उसमें एक परसेंट का भी रिस्क रिस्क नहीं होगा, जिस तरीके से उन्होंने दिखाया।
बिल्कुल, जहां हमारे बल्लेबाज रिवर्स स्वीप और स्वीप मारने से कतरा रहे थे, वहीं इंग्लैंड के जो बल्लेबाज थे वो स्वीप और रिवर्स स्वीप और स्कूप शॉट पे बाउंड्रीज बटोर रहे थे।
बिल्कुल।
कहीं भी ऐसा लगा ही नहीं जब Ollie Pope बल्लेबाजी कर रहे थे कि मतलब कोई भी प्रेशर है उनके ऊपर, क्योंकि भारतीय गेंदबाज उन पर प्रेशर ही क्रिएट नहीं कर पाए।
बिल्कुल।
वो इस तरीके की बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे, कहीं से भी कोई चांस ही नहीं बन रहा था कि Ollie Pope आउट हो जाए या किसी भी शॉट पे किसी भी गेंद पे फंसते हुए नजर आ रहे थे। इतनी अच्छी पारी खेलते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन जब भारतीय टीम बल्लेबाजी के लिए आई तो उन्हें इतना ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ा कि इंग्लैंड के जो गेंदबाज थे वो मुश्किल से एक एक रन भी उन्हें चुराने नहीं दे रहे थे, एक एक रन भी लेने नहीं दे रहे थे। बाउंड्रीज को तो बहुत दूर की बात है। हमने देखा था कि रोहित शर्मा ने एक रिवर्स स्वीप मारा था, एक स्वीप मारा था और उस पर दो चौके बढ़ रहे थे। उसके अलावा मैंने किसी को देखा ही नहीं कि कोई स्वीप रिवर्स स्वीप बहुत ज्यादा अटेम्प्ट कर रहा हो।
बिल्कुल।
अटेम्प्ट कर भी रहा था तो वो बाउंड्री तक नहीं पहुंची थी। फील्डिंग इतनी कमाल की थी, उनकी फील्ड प्लेसमेंट इतनी कमाल की थी और इतनी अच्छी फील्ड प्लेसमेंट कर रखी थी कि एक रन भी नहीं दे पा रहे थे।
बिल्कुल सता, जिस तरीके से सब लोग बेसबॉल का बेसबॉल का मजाक उड़ा रहे थे कि ये अच्छा नहीं कर पाएंगे, ये है वो है, और प्रूव कर दिया Ollie Pope ने जिस तरीके से बल्लेबाजी की, जिस तरीके से अटैकिंग अप्रोच रखा, प्रेशर क्रिएट किया, काबिले तारीफ उनकी जो बल्लेबाजी थी। सचमुच जो Rahul Dravid ने कहा वो दोहरे शतक से चूक गए, लेकिन जो उनकी पारी थी बहुत यादगार पारी थी, तो बहुत यादगार पारी उनके लिए रहेगी, क्योंकि जिस तरीके से भारत के सरजमी पे उनको हराना, इतना बड़ा टोटल देना एक बड़ी बात है। साथ ही साथ बड़ा योगदान था Tom Hartley का, जिस तरीके से सात विकेट चटकाए, प्रेशर डाला बल्लेबाजों पे, तो उनका भी एक बड़ा योगदान रहा है। और जैसा हेड कोच अपने कह रहे हैं, उनको स्ट्रेटजी बनानी होगी तभी कुछ हो पाएगा अगले मुकाबले में।
बिल्कुल, बाकी आपका इस पूरी खबर पे क्या कहना है कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।